हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे आहूजा के एम्पलीफायर के बारे में, जिसका मॉडल नंबर है LXA7600। और यहाँ पर हम बात करेंगे इस एम्पलीफायर का प्राइस कितना होगा, स्पेसिफिकेशन आपको क्या क्या देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे लोड कितना हम इसमें डाल सकते हैं, जैसा कि दो बेस कितने हज़ार वाट का चलाएंगे, चार बेस कितने हज़ार वाट के चलाएंगे और आठ बेस कितने हज़ार वाट का चला सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ यहाँ पर टॉप के बारे में भी बात करेंगे कि दो टॉप कितना चला चला सकते हैं, चार टॉप कितना चला सकते हैं। ये सभी जानकारी इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। या फिर हम इसमें आठ टॉप चला सकते हैं या नहीं। जी हाँ, आठ टॉप चलाएंगे तो कैसे चलाएंगे, कितने हज़ार वाट का टॉप चलाएंगे, ये सभी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को Like करिएगा, Share करिएगा अपने दोस्तों के साथ। और चैनल में अगर अभी तक नए हैं तो यार Subscribe कर लो, बेल आइकन कॉल में सेट कर लो, क्योंकि आपको डीजे से रिलेटेड ऐसे ही जानकारी मिलेंगे इस चैनल में। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं Dj Rock channel. So guys, बात करेंगे वीडियो के ऊपर, जैसे कि आहूजा का LXA7600 amplifier आप देख ही सकते हैं। दो चैनल का एम्पलीफायर है, पावर ऑन ऑफ का स्विच मिल जाता है, आहूजा का ब्रांडिंग मिल जाता है, LXA76 और डुअल चैनल पावर एम्पलीफायर यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाता है नीचे। और यहाँ पर आपको इंडिकेटर लाइट मिल जाता है, क्लिप, पावर और यहाँ पर सिग्नल का, और भी बहुत सारे यहाँ पर इंडिकेटर आपको देखने को मिल जाते हैं प्रोटेक्शन का। और बात करेंगे यहाँ पर स्पेसिफिकेशन का, जो कि एम्पलीफायर का आपको क्या क्या स्पेसिफिकेशन मिल जाते हैं। तो पहले हम बात करेंगे टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में, जो कि एट ओम्स के ऊपर सोलह सौ वाट का पर चैनल आउटपुट आपको दे देता है एम्पलीफायर, फोर ओम्स के ऊपर दो हज़ार छः सौ वाट का पर चैनल आउटपुट और टू ओम्स के ऊपर तीन हज़ार आठ सौ वाट का पर चैनल आउटपुट आपको एम्पलीफायर दे देता है। वहीं ब्रिज मोड आपको एट ओम्स के ऊपर अगर आप चलाते हो इस एम्पलीफायर को ब्रिज मोड के ऊपर, तो यहाँ पर एट ओम्स में पाँच हज़ार दो सौ वाट का आउटपुट आपको दे देता है और ब्रिज मोड फोर ओम्स के ऊपर सात हज़ार छः सौ वाट का आउटपुट आपको इस एम्पलीफायर में मिल जाता है। वहीं बात करेंगे यहाँ पर डंपिंग फैक्टर के, तो यहाँ पर डंपिंग फैक्टर आपको इस एम्पलीफायर में चार सौ मिल जाता है, जो कि कहीं ना कहीं इस एम्पलीफायर के लिए उतना अच्छा नहीं है। जैसे कि हम कह सकते हैं डंपिंग फैक्टर आपको थोड़ा सा कम मिल जाता है। इस एम्पलीफायर में कम से कम यहाँ पर कंपनी को लगभग आठ सौ डंपिंग फैक्टर देना चाहिए था, कम से कम आठ सौ या फिर हज़ार डंपिंग फैक्टर होना चाहिए था। और यहाँ पर हम बात करेंगे क्लास एच का एम्पलीफायर है, जो कि काफ़ी अच्छा है। बेस और टॉप जो भी आपको चलाना है आप चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। वहीं हम बात करेंगे पावर कंजप्शन की, तो यहाँ पर नौ हज़ार वाट रेटेड पावर लिखा हुआ है कंपनी की तरफ से, जो कि आप इसको अगर एक एम्पलीफायर को चलाते हैं फुल लोड पे, तो यहाँ पर फुल लोड पे अगर इस एम्पलीफायर को आप चलाते हैं तो आपको यहाँ पर दस के वी ए का कम से कम जनरेटर एक एम्पलीफायर के लिए देना पड़ेगा। वहीं हम बात करेंगे इसके नेट वेट के बारे में, तो यहाँ पर नेट वेट आपको हो जाता है उनचालीस किलो पाँच सौ ग्राम का एक एम्पलीफायर आपका बन जाता है। तो जैसा कि यहाँ पर वेट के बारे में बात करते हैं, तो यहाँ पर वेट हम कह सकते हैं उतना ज़्यादा भी वेट नहीं है, मीडियम वेट है, उतना वेट आपका जो है एम्पलीफायर होना चाहिए, क्योंकि आपका एम्पलीफायर भी काफ़ी हैवी है, जो कि लगभग सात हज़ार छः सौ वाट का आपका एम्पलीफायर बन जाता है दोनों चैनल मिला करके।
तो गाइज़ यहाँ पर हम बात करेंगे Ahuja Lxa7600 का यहाँ पर Lod calculation के ऊपर। Price के बारे में बात करते हैं तो यहाँ Price जो है मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। तो चलिए हम बात करेंगे यहाँ पर Lod calculation के ऊपर। जैसे कि हम यहाँ पर दो बेस अगर हम चलाते हैं तो दो बेस हम चलाते हैं तो यहाँ पर 1500 वाट से लेकर के यहाँ पर 1700 वाट का दो बेस हम इसमें चला सकते हैं आरएमएस पावर वाले। और यहाँ पर हम बात करेंगे चार बेस के ऊपर। अगर आप इसमें चार बेस चलाते हैं तो आप यहाँ पर 1300 वाट का चार बेस चला सकते हैं, जो कि आहूजा का एस डब्ल्यू एक्स छब्बीस सौ का जो बेस आता है आपका, वो बेस आप इसमें काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। वहीं हम बात करेंगे यहाँ पर टू ओम्स के ऊपर, तो यहाँ पर टू ओम्स के ऊपर आप यहाँ पर आठ बेस चला सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर आठ बेस के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर 800 वाट का आठ बेस आप इसमें चला सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर 800 वाट का चार बेस एक चैनल में और 800 वाट का चार बेस दूसरे चैनल में। यहाँ पर आपका लोड के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपका लोड जो है टू ओम्स के ऊपर बत्तीस सौ वाट का लोड बन जाता है। तो आप यहाँ पर 800 वाट का जो है चार बेस पर चैनल चला सकते हैं। टोटल मिला करके आठ बेस आप इसमें लोड डाल सकते हैं। वहीं हम बात करेंगे यहाँ पर टॉप के ऊपर, जैसे कि दो टॉप और चार टॉप और यहाँ पर आठ टॉप कैसे चलाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप जानते हैं, अगर Series Connection करना, सीरीज़ और Parallel अगर आप कनेक्शन जानते हैं तो आप इजीली यहाँ पर आप एम्पलीफायर को जैसे मन चाहा चला सकते हैं और कनेक्शन आप मैचिंग, ओम्स मैचिंग करके आप यहाँ पर चला सकते हैं। और यहाँ पर ओम्स मैचिंग के साथ साथ यहाँ पर आपको लोड भी मैचिंग करके चलाना पड़ेगा, तो आपको एम्पलीफायर काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दे देगा। और यहाँ पर हम बात करेंगे पहले दो टॉप के ऊपर। अगर आप यहाँ पर दो टॉप चलाना चाहते हैं इस एम्पलीफायर में तो आप यहाँ पर काफ़ी हेवी से हेवी टॉप चला, चला सकते हैं अगर आपको Parallel Connection में चलाना है तो। अगर आप यहाँ पर टू ओम्स के ऊपर चलाना चाहते हैं, जैसे कि चार टॉप अगर हम चलाते हैं Parallel Connection में, तो जैसा कि यहाँ पर अगर हम मान लेते हैं टू ओम्स के ऊपर चलाना चाहते हैं चार टॉप, दो टॉप एक चैनल में, दो टॉप दूसरे चैनल में, Parallel Connection में जैसे हम यहाँ पर सिंपली चलाते हैं उसी टाइप से अगर आप इस एम्पलीफायर में यूज़ करना चाहते हैं तो आपका जो टॉप है वो आपका स्पीकर लगभग 800 वाट से लेकर के 1000 वाट का स्पीकर होना चाहिए। तो आप यहाँ पर इस एम्पलीफायर में उस टाइप का टॉप आप इसमें चार टॉप यूज़ कर सकते हैं और उसका जो साउंड रहेगा वो लगभग 70 से 75% के आसपास या फिर 80% के आसपास भी आप खोल सकते हैं। क्लिपिंग आपको नहीं दिखाना है, मतलब एम्पलीफायर में क्लिपिंग शो नहीं करना चाहिए, नहीं तो आपको स्पीकर जो है डैमेज हो सकता है। तो चलिए बात करेंगे यहाँ पर हम आठ टॉप के बारे में। गाइस यहाँ पर अगर आप आठ टॉप चलाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपका जो टॉप का वोल्टेज रहेगा वो यहाँ पर 600 वाट रहेगा एक टॉप का वोल्टेज। जैसे कि यहाँ पर 600 वाट का टॉप रहेगा या फिर 700 वाट का टॉप रहेगा, यहाँ पर 600 वाट का टॉप या फिर 700 वाट का टॉप जो भी आपका है उस टाइप का टॉप आप इसमें आठ टॉप चला सकते हैं। जैसे कि आपका एक टॉप सोलह ओम का रहेगा और दूसरा टॉप भी सोलह ओम का रहेगा और यहाँ पर जो है सभी टॉप जो है आपको सोलह ओम का बना लेना है। और अगर आप Parallel में लगाते हैं तो आपका दो टॉप को मिला करके आठ ओम बन जाता है और दो टॉप मिलाते हैं तो आठ ओम बन जाता है। मतलब चारों टॉप को अगर पैरेलल करते हैं तो आपका फोर ओम्स लोड बन जाता है, मतलब चार ओम लोड बन जाता है। और अगर हम वाटेज जोड़ते हैं तो आपका एक टॉप 600 वाट का रहेगा, तो 600 प्लस 600 1200 और 1200 प्लस 1200 2400, तो यहाँ पर 2400 वाट का लोड बनेगा। और फोर ओम्स के ऊपर आपका एम्पलीफायर 2600 वाट का आउटपुट दे देता है। तो उस टाइप का टॉप आप यहाँ पर चार टॉप चला सकते हैं एक चैनल में और चार टॉप चला सकते हैं दूसरे चैनल में, अगर आपका टॉप जो है कम वाटेज का है तो। अगर आपको चलाना आता है, कनेक्शन करना आता है तो आप यहाँ पर Series Connection करके और डायरेक्ट पैरेलल में आप एम्पलीफायर में दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, काफ़ी अच्छा साउंड आपको मिल जाएगा। और अगर आप यहाँ पर Parallel Connection नहीं जानते हैं और Series Connection नहीं जानते हैं तो आपको यहाँ पर जो है डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही था। और Ahuja Lxa7600 का price के बारे में बात करते हैं तो इसका जो प्राइस है वो लगभग साठ हज़ार से लेकर के पैंसठ हज़ार के बीच में आपको एम्पलीफायर मिल जाता है। मार्केट में प्राइस कम ज़्यादा हो सकता है, इसीलिए मैंने आपको अप्रॉक्सीमेटली प्राइस बताया है। सो गाइज वीडियो कैसा लगा, वीडियो को Like करिएगा, Share करिएगा अपने दोस्तों के साथ। चैनल में अगर अभी तक नए हैं तो यार Subscribe कर लेना और बेल आइकन कॉल में सेट कर लीजिएगा, क्योंकि आपको डीजे से रिलेटेड ऐसे वीडियो मिलते रहेंगे हमारे चैनल में। तो चलिए गाइज मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।